हेलो फ्रेंड, आज मैं कॉर्न से कॉर्नफ्लोर या कॉर्नस्टार्च बनाने वाली हूँ, जिससे बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि कॉर्नस्टार्च या कॉर्नफ्लोर अलग अलग चीज़ है, लेकिन दोनों सेम चीज़ ही है। और जो मक्के का आटा होता है, वो छिलके समेत उसका पाउडर यूज़ होता है, इसलिए उसको मक्के का आटा भी बोलते हैं या कॉर्न मील फ्लोर बोलते हैं। वो काफ़ी अलग चीज़ हो गया है, लेकिन कॉर्नस्टार्च जो होता है, कॉर्न के स्टार्च से बनते हैं। तो मैं एक जार में कॉर्न के दाने ले लेती हूँ, उसमें मैं आधा जार पानी डाल देती हूँ। ज़्यादा पानी डालोगे तो आपके स्टार्च जो होते हैं अच्छे से अलग होंगे। तो मैं इसका मिल्क निकालने वाली हूँ अच्छे से ब्लेंड करके। और मैं एक और चीज़ भी बताती हूँ, बहुत लोग अरारोट भी सोचते हैं कि सेम चीज़ ही है। बहुत लोग चिली वाले आइटम्स जो चाइनीज़ डिश होते हैं उसमें भी बहुत लोग अरारोट यूज़ कर देते हैं, लेकिन वो अलग है क्योंकि वो कंद जो होते हैं ज़मीन के नीचे रूट वाले जो होते हैं उसका यूज़ होता है, जिसे बहुत लोग तीखुर बोलते हैं। वो भी स्टार्च ही है, वो कंद के ही स्टार्च से वो भी बनते हैं, लेकिन अरारोट अलग है। तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, इसलिए मैं आपको अच्छे से बता दूँ कि कॉर्नस्टार्च और कॉर्नफ्लोर सेम चीज़ है और मक्के का आटा अलग हुआ। तो देखिए मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ कि इसका मिल्क अच्छे से निकल जाए, जिससे मैं स्टार्च निकालने में आसान हो। अब मैं इसे छान लेती हूँ एक छलनी में। देख सकते हो जो फाइबर है ऊपर रह जा रहे हैं और स्टार्च सारे नीचे हैं। अच्छे से मैं निकाल लेती हूँ पानी डाल के और मैं दबा दबा के निकाल लेती हूँ। और ये जो ऊपर वाली फाइबर, इसे आप फेंकिए मत, क्योंकि इसका बहुत सारा यूज आप कटलेट में यूज कर सकते हैं या पकौड़ा में। बहुत चीज़ मैं फेंकने वाली तो नहीं हूँ। अब मैं जो ये स्टार्च है इसे मैं बारह घंटे तक फ्रिज में रख दूँगी, क्योंकि बाहर रहने पर तो स्मेल आ जाएगा, तो इसे मैं अंदर रखूँगी और ये पानी और स्टार्च खुद ही अलग हो जाएंगे। आप देख सकते हो बारह घंटे हो चुके हैं, तो पानी आप देख सकते हो अलग है और स्टार्च नीचे बैठे हुए हैं। और ऊपर जो दिख रहा है वो बबल्स जो होते हैं ना, उसके क्रीम बैठ चुके हैं। तो ऊपर वाले मैं इसे अच्छे से अलग करूँगी पानी को एक बर्तन में। और ये जो ऊपर दिख रहे हैं ना क्रीम, वो जो बबल्स बने हुए थे छानते वक्त, जो स्टार्च को मैं छान रही थी, तो वो बबल्स वाले जम गए हैं। तो वो पानी में जाता है तो कोई दिक्कत नहीं। स्टार्च आप आहिस्ता आहिस्ता ही पानी को अलग कीजिए कि स्टार्च बैठा हुआ रहे। देख सकते हो पानी आराम से अलग हो जा रहा है। अब ज़्यादा क्वांटिटी में बनाइएगा तो और अच्छे से बनेगा। तो मैं तो थोड़ी सी बना रही थी तो आप लोग को दिखाने के लिए। अब मैं एक थाल में, दो थाल में मैं अलग करूँगी, क्योंकि यहाँ का मौसम क्लाउडी है, बारिश जब मन तब आ जा रहा है, बरसात का मौसम है, तो दो थाल में मैं सुखा ली हूँ, एक दिन लग गया। लेकिन यदि गर्मी का मौसम है तो आपके एक दिन में आराम से सूख जाएंगे।
तो मैं दूसरे दिन मैं इसे खरोंच के निकाल लेती हूँ। देख सकते हो बहुत ही सिंपल है। इसे खरोंच के आप निकाल लो, ऐसे आप पीस के पाउडर बना लो, छान भी लो। देखिए दूसरी थाली वाली भी सूखी हुई है। तो इसे मैं खरोंच के मैं सिंपल सा दो बार मैं चलाने वाली हूँ मिक्सर में कि बारीक हो जाए। इसे आप, आप छान के भी रख सकते हैं, लेकिन छानने की ज़रूरत नहीं। आप देख सकते हो कितनी फाइन पाउडर बनी है, देख सकते हो। और यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। देख सकते हो कितनी बारीक बनी और कितनी अच्छी है। तो मैं।